नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मनविंदर और मेरे चैनल पे आप सभी लोगों का बहुत स्वागत है। दोस्तों, आजकल अरविंद kejriwal के सितारे गर्दिश में दिखाई दे रहे हैं, तभी तो एक के बाद एक उनकी मुसीबतें बढ़ती ही जा रही हैं। कभी केंद्र का अध्यादेश, उसकी तलवार उन्हें अपने सिर पे लटकती हुई दिखाई देती है, तो कभी उन्हें अपने मंत्रिमंडल के मनीष सिसोदिया और सत्येंद्र जैन जेल में दिखाई देते हैं, क्योंकि वो अपने कर्मों की मार झेल रहे हैं। और kejriwal के भी जो कर्म हैं कोई बहुत अच्छे नहीं हैं, एक के बाद एक उन पे आ, उन कर्मों की मार पड़ ही रही है। और अब, अब तो kejriwal पे एक बड़ी वाली मार पड़ गई है उनके शीश महल पर। सीएजी की ऑडिट की गृह मंत्रालय ने संस्तुति कर दी है। उनके शीश महल की ऑडिट होगी, सीएजी उसकी ऑडिट करेगा। इस खबर ने उन्हें, इस ऑडिट की चिट्ठी ने उन्हें बहुत अपसेट कर दिया है। ये स्क्रीन पे देखिए आप, डिटेल है इसमें कि क्या-क्या उन्होंने रेनोवेशन के नाम पे अपने घर पे कितना बड़ा निर्माण कर लिया। इतना कि जो उनका पुराना घर था जिसके नाम पे उन्होंने रेनोवेशन किया, इस समय अगर आप देखें तो उतना बड़ा तो उनका गार्डन ही है। तो दिल्ली में सीएम अरविंद kejriwal की जो मुश्किलें हैं बढ़ती हुई नज़र आ रही हैं। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने kejriwal के बंगले पर हुए रेनोवेशन के खर्च को लेकर के स्पेशल सीएजी ऑडिट का ऑर्डर किया है, संस्तुति की है। इससे पहले एलजी की तरफ से इस संबंध में सिफारिश की गई थी और ये भी रिपोर्ट्स थी कि सीएम के बंगले पर करोड़ रुपए के रेनोवेशन पर खर्च करने की बात कही गई थी, लेकिन हुआ कितना, मतलब 50 करोड़ से भी ऊपर। तो दिल्ली के सीएम अरविंद kejriwal एक के बाद एक मुश्किलों को फेस कर रहे हैं। अपने जो उनके कुकर्म है, जो उनकी आकांक्षाएं हैं, उनको पूरा करते करते आज वो इस मुकाम पे खड़े हैं कि उनको शायद रात को नींद भी नहीं आती होगी। सीएम अरविंद kejriwal के बंगले की मरम्मत पर हुए खर्च का सीएजी ऑडिट होगा और एलजी की सिफारिश के बाद केंद्रीय गृह मंत्रालय की ओर से सीएजी ऑडिट कराने का फैसला हुआ है। इससे पहले सीएम kejriwal के आवास पर स्टिंग ऑपरेशन भी हुआ था। उसी में ये बात सामने आई थी कि वहाँ पर कमाल है, मतलब आठ-आठ लाख रुपए का पर्दा लगा हुआ है। वैसे इसके आ, इसका खुलासा जेल में बंद जो महाठग है सुकेत चंद्र, उसने भी kejriwal के लिए एक चिट्ठी लिखी थी, अपने वकील के ज़रिए चिट्ठी उसने पहुंचाई थी बाहर। तो कैसे kejriwal के महल को बनाने में नियम कानूनों की धज्जियां उड़ी, ये अब सबके सामने है। अभी तक तो यही कहा जा रहा था कि स्टिंग ऑपरेशन हुआ है, तस्वीरें देख रहे थे, लेकिन आज गृह मंत्रालय ने ऑडिट की बात कह करके उन सब चीज़ों पे एक मोहर लगा दी है। अब आने वाले दिनों में ये देखना है कि वहाँ होता क्या है। और देखिए, आज दिल्ली की जनता साफ पानी पीने के लिए तरस रही है और उनके शीश महल में पानी की तरह पैसा बहाया गया। रेनोवेशन की परमिशन लेकर के कंस्ट्रक्शन कराया। पुराने सीएम आवास को रेनोवेट करने की बजाय पूरी की पूरी नई बिल्डिंग बना दी। kejriwal के इस नए घर में आई मीन टू से मैंने आपसे बात भी की कि उनका जो अब गार्डन है उतना बड़ा उनका पुराना वाला आवास था। आज के जो उनके पास गार्डन है उसमें टेनिस कोर्ट है, दर्जनों कारें पार्किंग करने का स्पेस है वहाँ पे। ये सब कैसे किया? ये सब पब्लिक के पैसे से किया, पब्लिक को बेवकूफ़ बना करके। और लाखों लाखों रुपए के पर्दे और कमोड लगाए गए हैं, करोड़ों रुपए का मार्बल लगाया गया है। ये तो कंस्ट्रक्शन की बात है, लेकिन जो और घर के एसेसरीज हैं, जो और घर के गैजेट्स हैं, वो इतने एक्सपेंसिव हैं कि एक आम आदमी उसकी कल्पना भी नहीं कर सकता। वो लोग जिन्होंने kejriwal को वोट दिया, जिनसे kejriwal ने ये कहा था कि मैं एक बहुत साधारण व्यक्ति हूँ, मैं साइकिल से चलूँगा, मुझे गाड़ी की ज़रूरत नहीं है और मुझे किसी महंगे घर, बड़े घर की ज़रूरत नहीं है, मैं एक कमरे के घर में रहूँगा। और आज दिखाने को तो जब वो मंच पे जाते हैं या पब्लिक मीटिंग में जाते हैं तो वो अपने ढीले-ढाले कपड़े, यू नो, मुझे लगता है कि वो अपना जो शर्ट का नंबर है वो भी एक नंबर एक्स्ट्रा लेते होंगे। अगर वो फोर्टी की शर्ट पहनना चाहते हैं तो वो फोर्टी टू नंबर का शर्ट पहनते होंगे। इसी तरीके से वो ढीली-ढाली पैंट में बेल्ट लगा करके और हवाई चप्पल में पब्लिक के सामने आते हैं ताकि वो एक आम आदमी लगे। लेकिन वो एक आम आदमी नहीं है, सिर्फ वो एक आम आदमी के मुखिया हैं, अपनी पार्टी के मुखिया हैं, लेकिन वो आम आदमी नहीं है। वो एक बहुत ही खपलेबाज और कहिए कि झूठा, और अब तो मक्कार कहने का भी उसको मन करता है, क्योंकि उसने पब्लिक के साथ इतना बड़ा धोखा किया है और भ्रष्टाचार को ख़त्म करने के नाम पे वो पब्लिक के बीच में उतरा और आज खुद यहाँ तक वो भ्रष्टाचार में डूबा हुआ है। शीश महल की जो तस्वीरें धीरे-धीरे सामने आई, वो भी इस बात पे मोहर लगाती रही हैं और तस्वीरों में साफ दिखता है कि kejriwal का जो घर है वो किसी आम आदमी जैसा तो बिल्कुल नहीं है। किसी भी फाइव स्टार होटल जैसा वो दिखाई देता है। अंदर सारी सुख सुविधाएं, जैसा कि मैंने बताया, एक से एक लेटेस्ट गैजेट्स हैं। पर्दे आपको अगर इधर-उधर हिलाने हैं तो उसके लिए भी उसमें रिमोट है। कैसा मतलब एकदम अत्याधुनिक सुविधाओं से लैस उसका घर है और वहाँ पर राजा की ज़िंदगी जी रहा है। जबकि जब वो शीश महल से बाहर निकलता है तो अपने आप को एक बिल्कुल आम आदमी की तरह प्रेजेंट करता है। मतलब उसका प्रेजेंटेशन ऐसा है कि वो बहुत गरीब है, बहुत हीन है, बहुत उसके पास कुछ नहीं है। लेकिन आप शीश महल की जो तस्वीरें आई हैं उससे लोगों को ये आइडिया हो गया है कि वो कितना बड़ा भ्रष्टाचारी है, झूठा है, मक्कार है। kejriwal के नए महल में लाखों लाखों रुपए के पर्दे लगे हैं। कुल अगर उसके घर के कंस्ट्रक्शन प्लस घर में जो एसेसरीज़ हैं, प्लस जो घर के गैजेट्स हैं, टीवी लगे हुए हैं और जो फर्नीचर है, उन सबको मिला करके करीब करीब 200 करोड़ रुपए उस शीश महल पे लगे हैं। इसमें उसका आवास, ऑफिस, जो गेस्ट डाइनिंग रूम है, वो सब मिला करके करीब करीब 200 करोड़ रुपए का खर्च उसने किया है। अब देखिए करोड़ों रुपए का मार्बल है। अच्छा, जो क्रॉकरी है जिसका पेमेंट करने का दावा ये महाठग सुकेश चंद कर रहा है, उसकी जो बिलिंग है वो कह रहा है कि मेरे पास है, उसके पास उसके चैट के स्क्रीनशॉट हैं कि किस तरीके का उसको एक एक पिक्चर दिखा करके कि हमें ये चाहिए, ऐसा हमें चम्मच चाहिए, ऐसा हमें गिलास चाहिए, ऐसी हमें प्लेट चाहिए, इस तरीके का हमें डाइनिंग के लिए एसेसरीज चाहिए, तो वो भी करोड़ों रुपए की है। रेनोवेशन पे खर्च कभी पचास करोड़ का सुना है आपने? मतलब इसमें तो कई नए घर बन जाते हैं, कई नए बंगले बन जाते हैं, मतलब वो भी हाईटेक बंगले। लेकिन ये केवल एक व्यक्ति का आ, महल है, इसीलिए इसको डे वन से शीश महल कहा जा रहा है। अभी तक सब कुछ डॉक्यूमेंट के ज़रिए दिखाया जा रहा था। कई बार इसकी जो अंदर की तस्वीरें हैं वो आपके सामने आई होंगी, लेकिन आज जब सीएजी का ऑडिट की बात सामने आई है तो ये बात साफ हो गई कि बहुत कुछ वहाँ गड़बड़ हुआ है। अच्छा, ऑपरेशन शीश महल के बाद बीजेपी ने केजरी सर, सरकार पे काफ़ी हमले किए, आई मीन टू से कि उन्हें इस बात के लिए शर्मसार किया, लेकिन वो इंसान शर्मसार होने वाला नहीं है, उल्टे वो बीजेपी पे ही सवाल कर रहा है। वो कहता है कि अगर मैं बेईमान हूँ तो सारी दुनिया बेईमान है, मतलब कि वो महा कट्टर ईमानदार है, उसके जैसा कोई ईमानदार दुनिया में नहीं है। बड़े मतलब उसने साफ शब्दों में ये मंच से कहा है कि अगर मैं ईमानदार नहीं हूँ तो दुनिया में कोई भी ईमानदार नहीं है, और ये ईमानदारी का नमूना है जिस पे अब सीएजी की ऑडिट होने वाली है। और जब भी उनसे उनका कोई घपला सामने आता है तो वो फ़ौरन से कहते हैं कि बीजेपी मेरे ईमानदारी पे सवाल खड़े करती है। और दिल्ली के जो उपराज्यपाल हैं वी के सक्सेना, इस पूरे मामले में उन्होंने इस पे रिपोर्ट मांगी थी, उसी के आधार पे फिर सात लोगों पे नोटिस गए थे, उन्हीं के जवाब के आधार पे अब ये सब अगली कार्रवाई हो रही है। हालांकि आप पार्टी हमेशा इसे अलोकतांत्रिक और असंवैधानिक कहती रहती है, लेकिन उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जो कानून है वो सबके लिए बराबर है, सब पे उस कार्रवाई कानून के अनुसार होती है। और अब वो ये कह रहे हैं कि इस तरीके के कोई अधिकार उपराज्यपाल के पास नहीं है कि वो मेरे लिए गृह मंत्रालय को कहें कि मेरे पे कार्रवाई हो। और kejriwal वही हैं जो ये कहते थे कि उन्हें दो चार कमरे वाला एक घर चाहिए और मौका अगर कभी ऐसा आया तो वो एक कमरे में भी रहेंगे। और वीआईपी कल्चर को लेकर के वो हम हमेशा हमलावर रहते थे। लेकिन अब शीश महल देखिए आप, जब उन्हें कुर्सी मिली सीएम की तो वो भी दूसरों जैसे बन गए। अलबत्ता कई मामलों में तो उन्होंने मतलब दूसरों को भी पीछे छोड़ दिया है। अब एक और उन पे अध्यादेश का खौफ है। अध्यादेश की जब मैं बात कर रही हूँ तो फिर आप कांग्रेस की भी बात सुन लीजिए कि जो जार जार रो रहे थे kejriwal कुछ दिन पहले तक, और फिर उन्हें उनके आंसू पोंछने के लिए नीतीश कुमार आए थे दिल्ली में और उनके सिर पे हाथ रखा था कि हम आपके साथ हैं। और उसके बाद से kejriwal को एक आस जग गई थी कि मेरे ऊपर अध्यादेश का जो एक खौफ है, एक जो तलवार लटक रही है, उससे शायद मैं बच जाऊंगा। लेकिन अब उसमें भी बड़ा लोचा हो गया है। कांग्रेस ने कह दिया है कि हम आपके अध्यादेश वाले मामले में आपके साथ नहीं हैं। एक तरह से मतलब लात मार दी है kejriwal को, क्योंकि kejriwal बहुत दिन से खड़गे से टाइम ले रहे थे। कांग्रेस अध्यक्ष जो हैं मल्लिकार्जुन खड़गे, उनसे समय ले रहे थे, किसी ने समय नहीं दिया। राहुल गांधी को उन्होंने फ़ोन किया कि आप मेरा साथ दो, मेरी बात पे गौर करो, उन्होंने फ़ोन रिसीव ही नहीं किया। और इससे पहले शराब घोटाला, उसमें उनको कोई शर्म नहीं है, उनके दो मंत्री जेल में हैं और उन्हें हर समय ये तो एहसास अंदर से रहता है कि एक दिन उनका भी नंबर आएगा। लेकिन अब इस समय उनके जो आ, बुरे कर्म हैं, जो उनके घपले हैं, जो उनके घोटाले हैं, उनकी संख्या डे बाय डे बढ़ती जा रही है। तो इन्हीं डरों की वजह से वो अध्यादेश को आ, के लिए फेवर मांग रहे हैं विपक्ष से, जो कि उन्हें एक से लाख तक नहीं मिलने जा रहा है। और आने वाले दिनों में आप देखेंगे कि अरविंद kejriwal अकेले होंगे, अलग थलग खड़े होंगे और इन सब खपलों की मार उन पे और ज़्यादा पड़ती हुई आप देखेंगे। अच्छा, इस बीच उन्होंने एक और बहुत छोटा और बहुत घटिया काम किया। हर दिन वो ये कहते हैं कि महिलाओं के ऊपर बीजेपी गौर नहीं करती है। ख़ास तौर पे जब ये पहलवानों की बात हुई, महिला पहलवानों की, तो इन्होंने उनके साथ मंच पे जाकर के कहा कि बीजेपी जो है सिर्फ कहती है, लेकिन असल में वो महिलाओं के खिलाफ है। आ, उन्होंने उस स्लोगन का भी जिक्र किया, महिला पढ़ाओ, महिला बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ। तो अब मैं बात करती हूँ पैनिक बटन की, जो कि महिलाओं की सुरक्षा के लिए टैक्सियों और बसेस में लगाया गया था। बटन जिसकी कीमत केवल पाँच, ज़्यादा से ज़्यादा दस रुपये हो सकती है, लेकिन इसके भी उन्होंने हज़ारों हज़ार रुपए लिए। कुल मिला के जो इनके पास रकम आती है वो करोड़ों में थी। अब बटन लगा दिए हैं, लेकिन उस बटन को दबाने के बाद जो कॉल पहुंचनी चाहिए वह वो कॉल सेंटर है ही नहीं। तो ये इनके कर्म हैं और अपने आप को सबसे ज़्यादा ईमानदार बताते हैं, सबसे बड़े घोटालेबाज हैं और शराब घोटाला जिसके तार साउथ तक जुड़े हुए हैं। किस तरीके से इन्होंने आ, लोगों को गलत में डाला और किस तरीके से शराब नीति की जो असली नियम है उनको इन्होंने ताक पे रख के सबको ठेके दिए। किसी से छिपा नहीं है ये शीश महल तो इनको लेकर के ही जाएगा, क्योंकि रेनोवेशन के नाम पे अगर करोड़ों का खर्च हो रहा है, आप अंदर के इंटीरियर और गैजेट्स छोड़ दीजिए, अगर आप कंस्ट्रक्शन की ही बात करते हैं तो उसमें भी अगर आप बहुत अच्छा वाला बंगला बनाते हैं, हाई टेक बंगला बनाते हैं विद सारे गैजेट्स, जैसा कि इनके शीश महल में है, पाँच या सात करोड़ में वैसे दो बंगले तैयार हो सकते हैं, लेकिन इनका शीश महल कितने ज़ीरो लग रहे हैं इन्हें खुद को भी पता नहीं है। तो दोस्तों, ये तो थी kejriwal की बात, जिस पे देखिए ये गृह मंत्रालय ने सीएजी का ऑडिट करने की बात कह दी है। अब ऑडिट का मतलब आप समझते हैं कि कितना आ, नैनो लेवल पे जा कर के ऑडिट किया जाता है। अभी तक तो बात यही हो रही है कि फर्नीचर, एसेसरीज़ और आपके गैजेट्स, पर्दे, कमोड, ब्ला ब्ला, लेकिन जब ऑडिट होगा तो उसमें उसके सीमेंट की वैरायटी भी देखी जाएगी, उसमें जो ईंट पत्थर लगे हुए हैं उसकी भी वैरायटी देखी जाएगी, प्लस ये भी देखा जाएगा कि जो सबसे बड़ी बात है कि रेनोवेशन में क्या इतना खर्चा होता है। आपने जो रेनोवेशन किया वो तो बिल्डिंग अलग खड़ी है और ये आपने नया महल बना लिया, जांच इस बात की होनी है। आपने दोस्तों ये वीडियो देखा, आप इस पे अपनी टिप्पणी ज़रूर दीजिएगा मेरे comment सेक्शन में। और जो दोस्त इस वीडियो को पसंद कर रहे हैं वो इसे अपने दोस्तों में भी फॉरवर्ड करें। और जो दर्शक मुझे पहली बार देख रहे हैं, मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं, वो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि जो भी मेरा लेटेस्ट कंटेंट हो उन तक सबसे पहले पहुंचे। तो आज के लिए इतना ही। आप अपना और अपनों के ख्याल रखिए, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए। जय हिंद, जय भारत।